अगर जोड़ लीजिए तो और बेहतर है।
धन्यवाद राजीव जी। दबाव का अंदाजा Bihar में तो आप इससे लगा सकते हैं कि जो मंत्रिमंडल का बंटवारा हुआ, सभी महत्वपूर्ण विभाग भारतीय जनता पार्टी के पास है। कुछ गिनती के महत्वपूर्ण विभाग हैं जो आज जेडीयू के पास रह गए हैं। बहुत दबाव बना करके मुख्यमंत्री जी अपने पास गृह मंत्रालय रख पाए, जबकि बीजेपी उसमें उसको भी अपने पास रखना चाहती थी। तो ये स्थिति वहां पे यह है। दूसरी चीज यह है कि चिराग पासवान का जो बयान लगातार आ रहा है वो सबके सामने है कि वो उनके बारे में कहा ही गया कि वो हनुमान है, लेकिन वो ऐसे हनुमान है जिन्होंने हस्तिनापुर में ही आग लगा दी थी, मैंने अयोध्या में ही आग लगाने का काम किया उन्होंने। उन्होंने लंका नहीं जलाई, उन्होंने एनडीए गठबंधन का ही नुकसान किया। और वह जो उनका हनुमानकत्व है, वह हनुमान वाला तत्व अभी खत्म नहीं हुआ है। वो अभी भी नाराज है जेडीयू के साथ और कहते हैं कि हम उचित समय पर तय करेंगे और जो कुछ भी होगा अपनी पार्टी के पक्ष में, अपनी पार्टी के हित को ध्यान में रख करके तय करेंगे। तो ये नेतृत्व तो नीतीश कुमार जी को इस चुनाव के दो बाईस के चुनाव में ही समझ लेना चाहिए था आ, कि आ, क्या उनके साथ होने जा, होने जा रहा है। खैर, मांझी जी मांझी जी का जहां तक मेरा सवाल है, मैं समझता हूं कि वो केवल दबाव बना रहे हैं। वो दबाव बना रहे हैं कि उनके किसी अपने एक व्यक्ति को और मंत्रिमंडल में जगह मिल जाए। मांझी जी मुझे नहीं लगता कि एनडीए छोड़ के जाएंगे वो, लेकिन जरूर है कि वहां स्थितियां बहुत अच्छी नहीं है। उसमें सबसे दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके जो सबसे बड़ा सबसे बड़ी क्षति हुई है वो वही खुद नीतीश कुमार जी की। उनकी जो अपनी विश्वसनीयता थी, अपना एक एक अपनी उनकी जो एक प्रतिष्ठा थी, एक राजनीतिक साख थी, उसमें जबरदस्त धक्का लगा है। आज नीतीश कुमार जी उस विश्वसनीयता के साथ, उस आक्रामकता के साथ बात नहीं कर पाते। आप कहीं पब्लिक फोरम पर देखिए उनको बोलते हुए, उनमें एक अलग अलग तरह का विश्वास नजर आएगा आपको, उनकी बॉडी लैंग्वेज बताती है। तो ये जो नुकसान हुआ है वह इसकी भरपाई वो कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, इसमें संदेह है। इसलिए भी मैं मानता हूं कि 2000 इस साल होने वाले लोकसभा के चुनाव के बाद यह तय होगा कि वह वहां एनडीए में रहेंगे कि नहीं रहेंगे, या एनडीए वाले उनको एनडीए में उनकी उपादेयता बनी रहेगी कि नहीं बनी रहेगी। Bihar में स्थितियां सामान्य नहीं है। यह जरूर है कि इंडिया दल समूह को जरूर ताकत मिली है। इंडिया दल समूह इंटैक्ट है, उसमें से अभी तक किसी के भी टूटने, अलग होने या इंडिया दल समूह को छोड़ के जाने, इस तरह की कोई घटनाएं सामने नहीं आई। यह अलग बात है कांग्रेस अपने विधायकों को बचाने के लिए लेके चली गई है उन सभी लोगों को तेलंगाना, लेकिन कम से कम और ये ये वह एकता दिखाई पड़ी जब rahul gandhi की वो न्याय यात्रा भी चली। न्याय यात्रा के दौरान जिस तरीके का व्यापक जन समर्थन उनको दिखाई पड़ा, मुझे लगता है कि इंडिया दल समूह को आपस में बांधे रखने के लिए जो गैर भाजपाई दल हैं उसके लिए बहुत बड़ा संदेश था।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी वहाँ सफल होती हुई नज़र नहीं आ रही है। जो सेंध लगाने का प्रयास कर रही थी Bihar में भी, वो नहीं सफल हो पाया अभी तक।
जी।
लेकिन सबसे बड़ा करारा जवाब मिला है झारखंड में। झारखंड में एक मुख्यमंत्री के इस्तीफा देने के बाद और नए मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण करने के, के बीच की अवधि में कौन सा शासन था वहाँ? किसका शासन चल रहा था? न तो वहाँ राष्ट्रपति शासन था, न वहाँ चुनी हुई सरकार थी, न कार्यवाहक मुख्यमंत्री था, तो किसकी सरकार थी? ऐसा तो होता नहीं है कि मुख्यमंत्री इस्तीफा दे दे मंत्रिमंडल बना रहे, वो तो मुख्यमंत्री के इस्तीफा के साथ ही मंत्रिमंडल खत्म हो जाता है, क्योंकि सामूहिक ज़िम्मेदारी की बात होती है वो। तो स्थिति तो होती नहीं है संसदीय व्यवस्था में। तो किसका शासन था? और इतनी बड़ी इतनी बड़ी संवैधानिक लापरवाही राज्य में बरती गई तो कोई कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं है। और आज जो हेमंत सोरेन ने भाषण दिया विधानसभा में, वो वो बहुत महत्वपूर्ण है। जिस तरीके से उन्होंने राजभवन पर हमला किया कि उनकी गिरफ्तारी में राजभवन की साजिश थी, यह सामान्य बात नहीं होती। ये सुनने में अच्छा लगता होगा कि केवल आपने एक, एक आरोप लगा दिया, लेकिन राजभवन जैसे निर्वाध स्थलों को भी अगर इस तरह के आरोप लग, लगने शुरू हो गए हैं तो ये महत्वपूर्ण बात है। और आज हेमंत सोरेन ने जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी पर हमला किया और आदिवासी आत्मसम्मान की बात की, यह बीजेपी के लिए चुनौती का विषय है। उन्होंने कहा, उन्होंने केवल ये कहा कि मैं भारतीय जनता पार्टी किसी आदिवासी को मुख्यमंत्री बनने नहीं रहना चाहती। भारतीय जनता पार्टी अपने दल के किसी आदिवासी को भी कार्यकाल पूरा रहने होने नहीं दिया। और ये तथ्य है, न तो बाबूलाल मरांडी को कार्यकाल पूरा करने दिया गया, न अर्जुन मुंडा को कार्यकाल पूरा करने दिया गया। जब पूर्ण एक पूर्ण बहुमत की सरकार बनी, पाँच साल जिसने काम भी किया, उसमें भी गैर आदिवासी रघुवर दास जी मुख्यमंत्री थे वहाँ। और इन्होंने ये बात की, इस सबके लिए समझने की बात है कि जो आरोप, जिस आरोप में हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया है, यह आरोप 2009 में उनके खिलाफ लगा था। 2009 के बाद से 2014 से लगातार केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। उस दौरान झारखंड में भारतीय जनता पार्टी की पूर्णकालिक सरकार काम कर चुकी है। वो जाँच क्यों नहीं किया गया?
जी।
2024 तक का इंतजार क्यों किया, किया जाता रहा एक मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने के लिए? ये इस, इस जो जो सवाल रखे हैं हेमंत सोरेन ने, ये ऐसा नहीं है कि वो, उनको आप किनारे कर सकते हैं, उस उस पर लोगों का रिएक्शन नहीं होगा या आदिवासी समुदाय में उसका रिएक्शन नहीं होगा। बहुत बड़े बड़े सवाल हैं। और अगर अगर कोई जान कोई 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 किसी के भ्रष्टाचार के समर्थन में नहीं खड़ा हो सकता। अगर कोई भ्रष्टाचार में लिप्त है उसे खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन कार्रवाई के नाम पर उत्पीड़न नहीं होना चाहिए ना। अगर आप हेमंत सोरेन के खिलाफ कोई कार्रवाई कर रहे हैं तो रघुवर दास के खिलाफ सरजू राय के, के तमाम आरोप है, उन आरोपों का क्या हुआ? क्यों नहीं उसकी जाँच की जा रही है?
बल्कि आप एक तरफ एक मुख्यमंत्री जो सिटी मुख्यमंत्री है उसके खिलाफ अपना केवल आप जांच, आप अच्छा जांच कीजिए ना, जांच में गिरफ्तारी का उसका क्या सवाल हो गया, क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं आप? आप बुला के जितना पूछना हो पूछिए, जितने जवाब सवाल करना हो वो कीजिए। कोई इतना बड़ा ऐसा तो है नहीं कि वो जो है जो भागे जा रहे हैं, जो अभिलेख है अभिलेख है, वो अभिलेख तो बदले नहीं जा सकते। पहले आप तथ्यों की तो जांच कर रहे हैं, तथ्यों की जांच कर लीजिए। अगर एक जमीन किसी ने खरीदी है तो उसकी रजिस्ट्री तो बदल नहीं जाएगी, उसकी खसरा खत्म तो चेंज नहीं हो जाएगा, उसका दाखिल खारिज तो खत्म नहीं हो जाएगा। लेकिन एक मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर लेना यह तो सरासर सरकार को अपदस्थ करने के लिए या जो जनता का मैंडेट है उसको प्रभावित करने की एक कोशिश है।
जी।
तो आप एक मुख्यमंत्री के साथ एक कार्रवाई कर रहे हैं, एक दूसरे मुख्यमंत्री के खिलाफ उन्हीं के सरकार के मंत्री में रहे सरजू राय के जो बयान है, जो आरोप है, उसे आप जांच करने के लिए तैयार नहीं है। उनको अपने राज्यपाल बना करके एक संवैधानिक संरक्षण होता है वो आपने प्रदान कर दिया। तो वहां उस राज्य की जनता ये कैसे स्वीकार करेगी कि आप भ्रष्टाचार की जांच कर रहे हैं? एक व्यक्ति के ऊपर लगने वाला आरोप भ्रष्टाचार का आरोप है, उसे गिरफ्तार किया जाना चाहिए, और दूसरे व्यक्ति पर ऊपर लगने वाला आरोप वो, वो, उसको उसका संज्ञान में नहीं लिया जाना चाहिए। तो कैसे लोग स्वीकार करेंगे इसको? तो मेरा अपना मानना है, मेरी अपनी समझ है कि झारखंड में इस घटना का असर झारखंड मुक्ति मोर्चा निश्चित रूप से अपने समर्थकों तक ले जाएगी और इसका असर दिखाई ही पड़ेगा। आज सर्वोच्च न्यायालय की जो टिप्पणी है, इस बिल्कुल सही है, सर्वोच्च न्यायालय की टिप्पणी सामान्य नहीं है। और उस टिप्पणी के बाद भी आपने कौन सी कार्रवाई की? इसी तरह की टिप्पणी किया था सीता तीसरवार के बारे में supreme court में, तुरंत एफआईआर दर्ज हो गई, उनकी गिरफ्तारी हो गई।
जी।
यही यही तो, यही तो टिप्पणी थी कि इनकी जांच चाहिए, कोई आदेश तो दिया नहीं था supreme court, तुरंत एफआईआर हुआ, गिरफ्तारी ले, ले जाया गया।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसी ही थी। मुंबई से गिरफ्तार, जी, मुंबई से गिरफ्तार करके उनको गुजरात ले जाया गया था।
और आप उनके बारे में क्या हो रहा है, यह जो कहा गया है, अभी आप देखिएगा कि कितने कितने बातें आएंगी कि वो जो मतपत्र है फाड़ डाले गए, ये उसी समय आरोप लगने, इन्होंने ही बयान दिया है, निर्वाचन अधिकारी ने, उनका बयान था कि छीना झपटी में वो हो सकता है कि वो नष्ट हो गए हों।
जी।
ये, ये भी लोग तो देख रहे हैं कि supreme court के एक आदेश पर एक आपकी यह कार्रवाई होती है और गिरफ्तारी के बाद एक व्यक्ति को भाग करके आना पड़ता है supreme court अपने अपने संवैधानिक अपने व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए, और एक तरफ जो टिप्पणी होती है और अभी तक कोई सी कार्रवाई का उनकी सूचना नहीं है दूर दूर तक। ये, ये, ये supreme court की टिप्पणी सामान्य टिप्पणी नहीं है, लेकिन ये ये है कि बारह तारीख बारह तारीख को हमारे पास जजमेंट के, का दिन नहीं, अगली सुनवाई की तिथि है। अगली सुनवाई के दौरान क्या होगा और म, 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 उस पे उन्होंने चुनाव पे रोक लगाई नहीं लगाई, मैं नहीं पढ़ पाया कहीं कि जो चुनाव हुआ था वो मेयर को डिक्लेयर किया गया था निर्वाचित, उनको रोका कि नहीं रोका, काम करने से रोका कि नहीं रोका। सवाल इस बात का, अगर आपको प्रथम दृष्टिया इतनी चीजें नजर आती हैं तो व्यक्ति कैसे काम कर सकता है?
अगर अरुण अगर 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 अरुण मिश्रा की नियुक्ति अवैध है, उनका एक्सटेंशन अवैध है, तो फिर पद पे बने क्यों है? अगर माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जो आज टिप्पणियां की, उस टिप्पणी के बाद जो चंडीगढ़ का निर्वाचित मेयर है वो अपने मेयर, उस मेयर अपने पद पे क्यों है?
जी।
उसके सारे अधिकार सीज क्यों नहीं किए गए? अगर न्यायालय ने मान लीजिए नहीं किया तो चंडीगढ़ प्रशासन ने क्यों नहीं किया कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय की इतनी बड़ी टिप्पणी है, आप अभी अपने काम से आप, अपने काम के आपके जितने भी अधिकार हैं वो सीमित किए जाते हैं। हर काम सर्वोच्च न्यायालय थोड़ा जो
सात तो सात फरवरी को जो बैठक होनी थी, चंडीगढ़ नगर निगम की बैठक होनी थी, उसको स्थगित करने का आदेश कोर्ट ने कर दिया है और ये कहा है कि कोर्ट ने आदेश दिया है कि मेयर चुनाव का पूरा रिकॉर्ड जब्त कर पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल के पास रखा जाए और मतपत्र और वीडियोग्राफी को चंडीगढ़ यूटी के उपायुक्त के पास सुरक्षित रखा जाए, जिनके पास वर्तमान में रिकॉर्ड है, और उन्हें सोमवार, आज सोमवार शाम पाँच बजे तक, जैसा प्रशांत जी भी कह रहे थे, और उसको हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार के पास सौंप देना चाहिए।
नहीं,
और इसके अलावा कि कोर्ट ने यह निर्देश दिया है कि सात फरवरी को होने वाली चंडीगढ़ नगर निगम की आगामी बैठक स्थगित कर दी जाए।
सवाल ठीक है, लेकिन जो निर्वाचित मेयर हैं उनको काम करने से रोक दिया जाना चाहिए, उनके सभी अधिकार सीज कर लिए जाने चाहिए। और अगर न्यायालय ने आदेश नहीं दिया तो स्थानीय प्रशासन को निर्णय लेना चाहिए कि सर्वोच्च न्यायालय की टिप्पणी के तहत यह कार्रवाई की जाती है। न्यायालय का कितना सम्मान आप करते हैं, ये तमाम घटनाक्रम में आपके सामने है। अगर आप अगर अगर आपको आपके हितों के अनुकूल नहीं है वो, तो फिर आप मौन साथ देते हैं। हर न्यायालय का सम्मान तो यही है ना कि सम्मान, न्यायालय की मंशा क्या है।
बिल्कुल।
तो सर्वोच्च न्यायालय की टिप्पणी, सरकार झारखंड में बहुमत, सरकार का बहुमत बन जाना, बहुमत साबित कर लेना, Bihar में जो एनडीए दल समूह के बीच में जो आपसी विवाद है, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई बहुत राहत देने वाली चीजें नहीं है। पूरी कोशिश कर ली गई थी कि एक झारखंड की सरकार न रहने पाए, लेकिन नहीं हो, सफल हो पाया।
जी बिल्कुल।
और यह सब जितने तरीके हो सकते थे, लेकिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने, और आज मैं तो कभी मैं झारखंड के चुनाव में मैं कई बार गया हूं, लेकिन चंपई सोरेन को मैं आज सुना। मुझे लगता है कि चंपई सोरेन का जब भाषण होगा आने वाले दिनों में, यह बीजेपी के लिए बहुत भारी पड़ेगा। जो आदिवासी और मूलवासी, मैं एक शब्द उन्होंने, हम लोग तो यही आदिवासी वनवासी के चक्कर में पड़े हुए थे कि Rahul Gandhi क्या कहते हैं और बीजेपी क्या कहती है। चंपई सोरेन ने कहा कि आदिवासी मूलवासी, हम झारखंड के मूलवासी हैं और हमारे साथ भेदभाव किया जा रहा है।
और जी जो जो आक्रामक आज भाषण दिया है मुख्यमंत्री ने, मुझे लगता है कि अगर चुनाव के जो जो साजिश रची जा रही थी कि मुख्य चुनाव प्रचार के दौरान हेमंत सोरेन बाहर न रहने पाए, प्रचार न करने पाए अपनी पार्टी का, कोई मुझे नहीं लगता है कि नुकसान नहीं होगा। चंपई सोरेन को आज सुनने के बाद मुझे लगा कि जहां इंडिया दल समूह का एक मजबूत नेता और भी उनके पास है जो झारखंड और झारखंड सहित अन्य आदिवासी इलाकों में अपनी बात कहने में पूरी तरह से सक्षम है और सशक्त है। और तमाम हमले किए। अगर आप उनका भाषण, अगर आप, मैं तो मैं, मैं सुन रहा था, मैंने तमाम हमले किए और जबरदस्त हमले किए। ये तमाम चीजें चीजें हो रही हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए नुकसानदायक है, इसका कोई जवाब नहीं है। प्रधानमंत्री जी ने जो आज भाषण दिया संसद में, आप विपक्ष के ऊपर हमला करके क्या कर, जवाहरलाल नेहरू अभी भी आप, आपके निशाने पर रहेंगे। आप बताइए ना कि पिछले दस सालों में इस सरकार ने क्या किया, इस सरकार ने इस देश के लोगों के मुस्तकबिल को बदलने के लिए कौन कौन से काम किए हैं, आप ये आप आप, आप उसकी व्याख्या कीजिए। कोई इस देश के प्रतिभा में किसी को संदेह नहीं रहा है, लेकिन आप आपने उस प्रतिभाओं का उपयोग कितना किया है, आप ये बता दीजिए। आप ये बता दीजिए कि पिछले दस पिछले दस वर्षों के शासनकाल के दौरान इस सरकार ने इस देश की व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन करने के लिए क्या किया। अगर आप परिवारवाद पे हमला करते हैं तो पर जितने परिवारवादी नेता हैं सब अपने आपके पास हैं, वो उन, उन, वो सभी दल आपके पास हैं, उन दलों से आपको कोई ऐतराज नहीं है। अगर आप भ्रष्टाचार की बात करते हैं तो अपने पार्टी में किन किन भ्रष्टाचार के खिलाफ कौन कौन सी आपने कार्रवाई की, और दूसरे पार्टी का भी भ्रष्टाचारी आपके पार्टी में चला आएगा तो उनके खिलाफ कौन सी आपने कार्रवाई कर दी, सभी आपके पास है। अगर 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 हेमंत विश्व शर्मा, उनके खिलाफ कोई नहीं कार्रवाई करेंगे आप, लेकिन हेमंत सोरेन के खिलाफ आप कार्रवाई करेंगे। दो हेमंत आपके पास है इस देश में, एक के प्रति दूसरा एक रवैया, दूसरे के प्रति दूसरा रवैया। क्या देश के लोग इसको समझते नहीं है क्या?
एक वॉशिंग मशीन में है ना।
आपने एक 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 हेमंत एक हेमंत के खिलाफ आपने आरोप लगाया था, भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया था भ्रष्टाचार के, वो कहां चले गए? क्यों नहीं जांच हो रही है? क्या उस, उस, उस वो, वो, वो किसी केंद्रीय जांच एजेंसी के परव्यू में नहीं आते आरोप? पूरी आजादी के साथ आप उसी हेमंत विश्व शर्मा के साथ आप उसी गुवाहाटी में रोड शो करेंगे और उसी गुवाहाटी में आप विपक्षी नेता को रोड शो करने नहीं देंगे, और उसके बाद भी कहेंगे क्या मेरी लोकतंत्र में आस्था है और इस देश के लोग इसको विश्वास कर लेंगे।
बिल्कुल।
तो ये आज का घटनाक्रम निश्चित रूप से बीजेपी के लिए बहुत एक कई तरह की टिप्पणियां हैं और इनसे वो कैसे निकलेगी, मुझे तो झारखंड में तो उनको कोई जवाब नहीं मिल रहा है। आज आप सोचिए कि आज मुख्य उन्हें विपक्षी नेता ने क्या कहा कि चंपई सोरेन को कि कांग्रेस के साथ रहने की वजह से हेमंत सोरेन जेल में गए हैं, आप भी कांग्रेस से अपने बारे में सोच लीजिए। धमकी, मैंने किस तरह की शब्दावली का प्रयोग कर।